हेलो दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से OP study solution में स्वागत है। तो दोस्तों, जो भी हमारे बिहार ओपन बोर्ड BBOSE के स्टूडेंट है तो उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि नया जो FEE STRUCTURE आया है BBOSE की तरफ से क्या है, आप लोगों का एडमिशन का कितना चार्ज लगता है, ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि अगर आपको पता नहीं है तो ऐसे बहुत सारे फ्रॉड मिलेंगे आपको जो आपसे काफ़ी ज़्यादा पैसा ले लेंगे जितना जितना नहीं लगता है, ठीक है ना। तो सारा प्रोसेस मैं बताने वाला हूं दोस्तों। बहुत ही कम पैसे में जो है आप लोगों का एडमिशन होता है बिहार ओपन बोर्ड में, ज़्यादा पैसे नहीं लगते हैं। लेकिन बहुत सारे कंप्लेन आते हैं कि सर हमको तो दस हज़ार रुपया ले लिया गया, पंद्रह हज़ार रुपया ले ले लिया गया। तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। आज मैं पूरा जो है आप लोगों को FEE STRUCTURE के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट हैं या एडमिशन करवा चुके हैं या फिर करवाना चाहते हैं तो सभी के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो होने वाले, क्योंकि अगर आप bihar open board BBOSE के स्टूडेंट हैं तो आपको इसके फ़ी के बारे में सारा कुछ जो है डिटेल पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। और वैसे स्टूडेंट जो हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं आपको बता देने वाला हूँ दोस्तों, यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं ये हमारा बिहार ओपन बोर्ड की तरफ से एक यहाँ पे देख सकते हैं FEE STRUCTURE दे दिया गया। तो सारा मैं डिटेल बताने वाला हूँ क्या कुछ लगने वाला है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे देख देख सकते हैं ये बिहार ओपन बोर्ड के द्वारा जो है BBOSE बोर्ड के द्वारा ये जारी किया जाता है कि FEE STRUCTURE कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पंजीयन शुल्क and detail of registration fee, यही तो हमारा एडमिशन हो गया, फिर रजिस्ट्रेशन हो गया, इस तरह से इनके यहाँ पे शुल्क के पूरे डिटेल दिए हुए हैं, ठीक है। ये कोई बनावटी चीज़ नहीं है, ये बिल्कुल ही बिहार ओपन बोर्ड BBOSE के द्वारा ये जारी किया जाता है और इसमें जितना लिखा है उतना ही जो है उतने में ही एडमिशन होता है, ठीक है ना दोस्तों। तो आप ज़्यादा पैसा जो है किसी को देने की ज़रूरत नहीं है, आप जान लीजिए अगर आप करवाना चाह रहे हैं एडमिशन वगैरह। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आवेदन शुल्क लिखा हुआ है, ये माध्यमिक का हो गया, ठीक है। चलिए थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूँ, ठीक है, चलिए और छोटा कर देता हूँ। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ माध्यमिक, ये माध्यमिक हो गया टेंथ के लिए, ये ट्वेल्थ के लिए हुआ। आवेदन शुल्क जो मतलब क्या होता है ना यार, ये अपनी एडमिशन जो फॉर्म होता है ना उसका ये पचास रुपया मांग रहा है, ठीक है, समझ रहे समझ रहे हो ना। उसके बाद दोस्तों देखिए कितना चार्ज लग रहा है वो सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। देखिए हज़ार रुपये से ज़्यादा चार्ज आपका एडमिशन में नहीं लगता है, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए वीडियो की शुरुआत यहाँ पे मैं बताने की कोशिश करता हूँ। ये हमारा पचास रुपया जो है एडमिशन जो फॉर्म होता है उसका मांगे जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पंजीयन शुल्क, जो आपका रजिस्ट्रेशन वगैरह होता है, ठीक है ना दोस्तों, जो आपको इनरोलमेंट नंबर दिया जाता है आईडी कार्ड पे, तो उसका ये शुल्क है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं समान वर्ग, देख सकते हैं दोस्तों, समान वर्ग के लिए जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनको पंद्रह सौ रुपया लग रहा है, ठीक है। जो जनरल कैटेगरी में टेंथ के स्टूडेंट को पंद्रह सौ रुपया लग रहा है और ट्वेल्थ के स्टूडेंट को यहाँ पे सत्रह सौ रुपया। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो भी हमारे पिछड़ा जाति में आते हैं, अत्यंत पिछड़ा जाति में आते हैं, ठीक है, एस सी एस टी में आते हैं, तो उनके लिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कम पैसे है। और बहुत सारे स्टूडेंट जो यहाँ पे एस सी एस टी में भी आते हैं और यहाँ पे यहाँ पे पिछड़ा जाति, अति पिछड़ा जाति में भी आते हैं, लेकिन उनसे भी बहुत ज़्यादा पैसे लिया जाता है। लेकिन उनके लिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम चार्ज है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आठ सौ पैंतालीस रुपया जो है टेंथ का है और नौ सौ दस रुपया जो है हमारा ट्वेल्थ का fee structure है, ठीक है। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे क्या है कि जो जनरल कैटेगरी का है ना, उनका यहाँ पे हल्का सा ज़्यादा पैसा लग रहा है, मतलब कि पंद्रह सौ रुपया टेंथ का और ट्वेल्थ का सत सत्रह सौ पाँच रुपया लग रहा है, ठीक है। और जो भी हमारे देखिए ये जो है ना, अगर आप ये सर्टिफिकेट ओबीसी का सर्टिफिकेट आप देते हैं, पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा एस सी एस टी का सर्टिफिकेट लगाते हैं ना, तो आपको जो है इतने ही पैसे देने पड़ते हैं। अगर ये सर्टिफिकेट आप नहीं लगाइएगा तो आपको पंद्रह सौ रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो आप ये जानकारी होनी चाहिए आपको सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो ये जिससे भी अगर आप एडमिशन करवाते हैं, नहीं करवाते हैं, जिनसे भी आपने थ्रू एडमिशन लेने जा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए, उनको ज़्यादा पैसे नहीं देना है। जानकारी के अभाव में आप लोग काफ़ी ज़्यादा दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये फालतू का बर्बाद कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, महिलाओं के लिए, महिला जो शिक्षार्थी है मतलब फीमेल जो कैंडिडेट है उनके लिए बारह सौ पंद्रह, ठीक है ना। और फिर यहाँ पे टेंथ का, फिर ये ट्वेल्थ का fee structure दिया हुआ है। उस तरह यहाँ पे दोस्तों विकलांग वगैरह के लिए भी शुल्क यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। भूतपूर्व सैनिक वगैरह जो हमारे फौजी वगैरह, तो उनके लिए भी यहाँ पे ये सारी चीज़ें दे दे दिए गए हैं, ठीक है। और दोस्तों ज़्यादा कुछ चार्ज नहीं है, मैं आपको बता देने वाला हूँ, चलो मोटा मोटी मैं आपको बता देने वाला हूँ। अगर आप ओबीसी में, ओबीसी के अंदर आते हैं, एस सी के अंदर आते हैं, तो आपका जो है हज़ार रुपया में जो है ना, मिनिमम हज़ार रुपया में जो है आपके एडमिशन भी हो जाएंगे, सारे कुछ हो जाएंगे, ठीक है ना। तो एडमिशन चार्ज इतने ही लगते हैं। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता देने वाला हूँ, जब आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भराया जाएगा तो उसमें जो है आप लोगों का जो है, जो भी आपका दो सौ ढाई सौ रुपये पर सब्जेक्ट जो आपके लगते हैं, तो वो हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा वहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म का लग जाएगा। तो मोटा मोटी रखिए ना यार, दो हज़ार ढाई हज़ार में ऐसे जो है आपके जो है पूरा जो है आप टेंथ और ट्वेल्थ जो है दो से तीन हज़ार में आप रखिए ना कि टेंथ और ट्वेल्थ जो है कर लेंगे, ठीक है ना, BBOSE से। समझ गए दोस्तों, अगर आप ओबीसी में आते हैं। और वही अगर आप जनरल में आते हैं तो दोस्तों आपके पास थोड़े से पैसे थोड़े से ज़्यादा लगते हैं, तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा उतने भी कुछ ज़्यादा नहीं है, समझ गए ना दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें हैं, fee structure है, आपको जानना चाहिए। और यहाँ पे कुछ चार्ज और है, पचास रुपये यहाँ पे व्यक्तिगत संपर्क ये उनके होते हैं, कार्य प्रयोग के लिए यहाँ पे पचास रुपये लग रहे हैं, मतलब प्रैक्टिकल के लिए पचास, ज़्यादा कोई चार्ज है नहीं। फिर पहचान पत्र शुल्क यहाँ पे आपको आईडी कार्ड के लिए लग रहे हैं। और अगर आप एक्स्ट्रा एडिशनल सब्जेक्ट रखते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको प्रति सब्जेक्ट जो है एक सौ तीस रुपये लग रहे हैं। ये टेंथ का हो गया, ये ट्वेल्थ का, इस तरफ याद रखिएगा, ये टेंथ का है, ये ट्वेल्थ का है। प्रति सब्जेक्ट जो है टेंथ के लिए जो है मतलब कि अतिरिक्त सब्जेक्ट एडिशनल के लिए एक सौ तीस रुपया है और ट्वेल्थ के लिए जो है एक सौ साठ रुपया। समझ गए दोस्तों, मैंने पूरा आपको fee structure बता दिया। तो यार ज़्यादा।
कोई ठीक है ना, आपको कम पैसे में एडमिशन होते हैं। अगर कोई भी टीचर जो है जहाँ से भी आप एडमिशन करवाने जाते हैं, वो अगर यार दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये इस तरह से मांगते हैं तो उनको देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। बहुत सारे स्टूडेंट के हम लोग हेल्प करते हैं और ये चैनल जो है मैंने मैक्सिमम लोगों के हेल्प, जितने भी स्टूडेंट है हेल्प करने के लिए बनाए। बहुत सारे जो लोग हैं ना फ्रॉड मिलेंगे यार, जो आपसे पैसे के लालच में, बिहार में काफ़ी ज़्यादा ऐसा होता है और BBOSE में देखा गया है कि काफ़ी ज़्यादा पैसे जो है ले लिए जाते हैं और बच्चे मतलब इससे परेशान होते हैं, लेकिन उतने पैसे लगते नहीं है। जब सच्चाई पता चलती है तो बहुत देर हो जाती है, तो इसीलिए हम लोग आपको पहले सतर्क कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। हमारे चैनल के साथ बने रहे। और एक चीज़ और मैं बता देने वाला हूँ दोस्तों, जो भी ऐसे स्टूडेंट है जिनको मतलब कोई समस्या एडमिशन करवाने में प्रॉब्लम है, तो हम लोग आपका जो एडमिशन है, जो चार्ज मैंने बताया जितना ये लग रहा है उसी चार्ज में जो है आपका एडमिशन हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका कॉन्टैक्ट मेरा जो है WhatsApp नंबर दिया हुआ, आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। कॉल मत करिएगा, मैसेज करिएगा। रात में जो है, शाम में जो है किस तरह से रिप्लाई आएंगे, हमेशा रिप्लाई नहीं आएगा उस पर, लेकिन आपको जो है ना ऐसा रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है ना। मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई कर दूंगा, मेरे पास टाइम बचेगा तो, समझ गए दोस्तों। और जो भी स्टूडेंट एडमिशन वगैरह कम पैसे में अगर नहीं हो पा रहा है, जिनको भी पैसे की प्रॉब्लम है, तो हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे WhatsApp नंबर पे, समझ गए ना दोस्तों। और बहुत सारे स्टूडेंट का हमने करवाया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ गए दोस्तों। आप जो भी स्टडी सेंटर चुनेंगे अपने डिस्ट्रिक्ट में सारा कुछ अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी थी, मुझे लगा कि बताने चाहिए। दोस्तों मैं एक चीज़ और बता देने वाला हूँ, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा मतलब एडमिशन के लिए, फिर बुक्स वगैरह के लिए लोगों का जो है दलाल सब का जो है क्या होता है कि मैसेज आता रहता है कि सर जो है इतना पैसा आपको हम देंगे, हम लोगों का जो है मतलब कि प्रमोशन कर दीजिए वगैरह। मैंने बोला यार मेरे को अगर पैसा ही कमाना होता तो मैं ऐसे ही कमा लूँगा, ठीक है। ये दलाली वलाली के ये चिंदी चोर वाले काम जो हम लोग नहीं करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। ये चैनल जो है मैंने बहुत सारे स्टूडेंट का हेल्प किया, हमेशा से हम लोग हेल्प करते रहते हैं। ये OP study solution जो है ना ब्रांड एक है, ठीक है ना दोस्तों। यहाँ पे जो है हर जो है अच्छी इन्फॉर्मेशन वगैरह स्टूडेंट के जो हक में होता है वही हम लोग जो है यहाँ पे करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये वीडियो बनाने का मकसद है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है हमेशा जो है फंस जाते हैं, फ्रॉड के चक्कर में फंस जाते हैं, तो ऐसा ना हो तो इसीलिए हम लोगों ने ये वीडियो बनाई है, ठीक है दोस्तों। और जो भी गर्ल्स कैंडिडेट्स वगैरह है उनको विशेष छूट दी जाएगी, क्योंकि दोस्तों हम लोग गर्ल्स की जो है ना काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको पता होगा हमारे जो बिहार है या हमारे देश में जो है गर्ल्स के साथ असमानता का व्यवहार किया जाता है, उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती है, ठीक है ना, पढ़ने लिखने का। देखिए हमारे देश में अगर गर्ल्स आगे बढ़ेंगे तभी तो यार हमारा देश का विकास होगा, ठीक है ना। तो इस तरह से जो है हम लोग यार जितना भी मतलब हल जितना भी अर्न करते हैं तो ये नहीं कि खुद से अपने लिए सोचते हैं, हम लोग दूसरे के लिए भी सोचते हैं और हम लोग आप लोगों की हेल्प करना ही चाहते हैं, ठीक है ना। जो अगर आप लोगों के पास पढ़ने का पैसा वगैरह नहीं है कोई प्रॉब्लम्स है, समस्या है तो हम लोगों को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग उनको विशेष छूट भी देंगे, समझ गए ना दोस्तों। चलिए जितना हो सके हम लोग आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा जो है देखे देखो यार मेरे चैनल पे ना काफ़ी ज़्यादा गर्ल्स कैंडिडेट है और ट्रस्ट करती है, जितने भी हम लोग जो है ट्रीट करते हैं ना सिस्टर की तरह ट्रीट करते हैं, ठीक है। किसी भी ऐसे जो है बहुत सारे जो ट्रस्ट करते हैं हम लोगों पे, जितनी भी गर्ल्स है व्हाट्सएप नंबर पे जो है बेझिझक जो है हम लोगों से बात वगैरह सब कुछ होता रहता है, ठीक है ना। कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग यार ये चैनल जो है ना हम लोग लोगों की सुविधाओं के लिए, हेल्प के लिए खोला है, समझ गए दोस्तों। तो चलिए मैंने आपको सारा डिटेल बता दिया और आप लोग जो है ना अगर खुद से भी एडमिशन करवा रहे हैं तो सतर्क हो जाए, जो FEE STRUCTURE है उसी के अनुसार आप लोग जो है फ़ी देने की कोशिश करें। चलिए दोस्तों इस तरह की अपडेट मैं लगातार आपको देता रहूँगा, सावधान करता रहूँगा और जो भी हो सके हम लोग आपकी हेल्प करते रहेंगे, समझिए दोस्तों। तो चलिए आशा करता हूँ आप लोगों को पूरी जानकारी मिल गई होगी और जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जितना हो सके आप इन सब चीज़ों से बचे, ठीक है ना। सही डिसीजन लीजिए, सही आदमी से जो एडमिशन लीजिए और आपको तो पैसे के बारे में पता ही चल गया, ज़्यादा पैसे आप देंगे नहीं, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। इस तरह की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.